और अब रिकॉर्ड नंबर 67 प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को नए प्रयोग करना बेहत पसंद है वो लोगों से जुणने के लिए नए नए तरीके तलाशते रहते हैं इसी क्रम में उन्होंने पुराने पढ़ चुके रेडियों के माध्यम को चुना तीन अक्टूबर 2014 को उन्होंने रेडियों के माध्यम से देश के लोगों के साथ मन की बात की इसके बाद उन्होंने नियमी तुरूप से रेडियो के माध्यम से देश की करोडों जनता के साथ समवाद किया लगातार तिरेपन कारिक्रमों के बाद 24 फरवरी 2019 को उन्होंने चुनाव की वजह से दो महीने के लिए मन की बात बंद करने की घोशना की खास बात ये है कि उन्होंने इस कारिक्रम में हमेशा मोटिवेशनल बातें की जनता के दुख दर्द को उठाया उनसे विमर्ष किया एक बार तो उन्होंने अमेरिकी राश्टपती बराक उबामा के साथ मिलकर समवाद किया उनके संबोधन से जहां रेडियो माध्यम का महत्य बढ़ा वहीं उसकी कमाई भी बढ़ी इससे पहले भी कई प्रधानमंत्री रेडियो पर अपना संबोधन दे चुके हैं लेकिन वे सिर्फ सूचना देने तक ही सिमित रहे